आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीजो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Find the equivalent resistance between A and B in the following cases तो ये point A है और ये point B है सभी में point A, point B mentioned है हमें equivalent resistance निकालना है तो चलिए पहले part की बात करते है part A तो ये साड़े series में है तो RAB resistance across AB is equal to हो गई R plus 2R plus 3R और ये up to 100R तो अब क्या करते हैं R common लेते हैं R common लेने का बचेगा 1 plus 2 plus 3 plus up to 100 तो ये हो गया R into 1 से लेकर 100 तक का sum क्या होता है 100 into 100 plus 1 upon 2 ये basically एक formula होता है यहां लिख देता हूँ sum is equal to होता है N into N plus 1 by 2 ये होता है summation 1 to N तो ये formula होता है मैंने N into N plus 1 by 2 ही लगाया है तो ये हो गया मेरा इसे जब solve करेंगे तो ये बन जाएगा 5050R तो ये मेरी हो गई R equivalent की value तो ये part A का हो गया answer अब part B में आता है तो part B में देखें part B में जो है ये infinity तक जा रहा है तो up to infinity ये जा रहा है तो हम जब इसे अलमा लिजे R A B ये R not हो गया मतलब यहां से R not हमें देख रहा है ये मेरी R not हो गई तो हम क्या देख सकते हैं कि ये जो pattern है R to R का ये repeat कर रहा है ये बार बार repeat हो रहा है तो ये R to R का pattern जो है repeat हो रहा है इसका मतलब मैं इतने वाले combination को भी अगर देखूं तो देखिए इतना वाला combination जब यहां से देख रहे था तो R not नजर आ रहा था तो इतना भी देखेंगे तो ये भी हमें R not ही नजर आएगा इसका मतलब मैं अगर इसकी diagram बनाओ तो ये R है ये parallel में 2R है तो इसका मतलब इसके parallel में जो है ये R not ही नजर आएगा ये R not जो हमारे यहां R not हमें यहां नजर आ रहा है भई R not यहां पर मतलब ये pattern एक दूसरे को repeat कर रहा है तो यानि इसका मतलब हो गया R not इस वाले की R not कर रहा हूं R not की बात कर रहा हूं तो R not is equal to हो गया ये वाला R plus series में क्या आएगा इन दोनों का parallel combination that is 2R into R not upon 2R plus R not ये हो गया तो अभी से बस हमें solve करना है तो solve करते हैं तो ये हो गया R not minus R मैं इस R को अंदर ले लिया R not minus R into 2R plus R not ये इसे मैं multiply कर दिया is equal to 2 into R into R not ये मेरी हो गई अब इसे मैं expand कर देता हूं तो expand करने के बाद मैं सारे terms को एक तरफ ले लेता हूं ये मेरा हो गया plus R not square minus again R not is equal to 2 R not तो ये मैंने तो simply expand कर दिया अब एक तरफ ले लेते हैं R not square के term में इसे quadratic बना देता हैं तो minus R not ये मेरा minus 2 R square is equal to 0 तो हमें R not की value निकाल दी थी जो हमने equivalent बाना था तो R not is equal to हो गया तो हम जानते हैं minus B यानि R plus minus root under determinant यानि B square minus 4 AC तो R square plus 8 R square upon twice of A तो ये 1 है तो 2 into 1 तो इसे हम लिख सकते हैं R plus minus तो under root से बाहर निकाला तो ये हो गया मेरा 3 R upon 2 यानि इसकी दो values possible है एक minus R और दूसरी 2 R अब देखिए resistance तो है कभी भी negative नहीं हो सकती है तो मेरी resistance across A B is equal to हो गई 2 R क्योंकि minus है ये तो ये discard हो गया value तो resistance across A B 2 R आ गया तो B part का answer हो गया 2 R अब C part देखते हैं तो C part में ये native दे रखा है A और B या बिल्कुल infinity पर है अब देखिए अगर हम इस पुले diagram को अच्छे से देखे तो हमें देखेगा कि ये R फिर R plus R फिर 4 resistance 8 resistance मतलब पहले 1 था अब 2 हुए 4 8 इस pattern में ये बर रहा है तो अगर मैं C वाले की equivalent diagram बनाऊं तो ये लिजे सबसे पहले तो R था बाद में क्या हुआ बाद में 2 था तो 2 R हो गया क्योंकि series में था R plus R 2 R हो गया अब देखिए अगर 4 है तो ये क्या हो गया ये हो गया 4 R अब देखिए अब 8 है इसका मतलब ये क्या हो गया ये हो गया 8 R और ये continuously increase करते जा रहा है तो माल लिजे ये मैंने यहाँ पर increase कर दिया ये मेरी point A है और ये मेरी point B है तो हमें R equivalent चाहिए तो इसका मतलब हो गया 1 upon R A B 1 upon R A B is equal to हो जाएगा parallel में तो 1 upon R plus 1 upon 2 R plus 1 upon 4 R और ये चलता जाएगा infinity तक तो यहाँ से हम क्या करेंगे 1 upon R common लेंगे चलिए 1 upon R common लेने के बाद 1 plus 1 by 2 plus 1 by 4 plus up to infinity अब देखिए क्या बन गया ये बन गया AGP AGP नहीं है सिर्फ geometric progression GP बन गया geometric progression तो 1 upon R equivalent is equal to 1 upon R और geometric progression up to infinity तो इसका sum क्या होता है A upon 1 minus common ratio common ratio है half तो ये हो गया मेरा तो यहाँ से 1 upon R equivalent की value आगई मेरी 2 upon R इसका मतलब R equivalent is equal to R by 2 तो R by 2 हो गया इसका resistance यानि इसका answer हो गया R by 2 so this is the complete solution Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 844444 पर